निर्वया केस में आज एक और दोशी की याचिका जो के क्योर्टी पेटिशन लगाई गई थी इसे खारिश कर दिया सुप्रिम कोर्ट ने देथ वारेंट पर रोक लगाने के अरजी में खारिश कर दी गई है तो डेथ वारेंट की अरजी दो आज मामलों को लेकर के कोर्ट में सुनवाई थी तो निर्वया केस में एक दोशी की किरोटी पेटिशन जो के अबसे थोड़ी दिर पहले खारिश की गई थी और इस वक्त डेथ वारेंट पर रोक को लेकर के अब डेथ वारेंट की रोक वाली अर्जी को भी निर्भया केस में सुप्रिम कोर्ट में खारिश कर दिया है हमारे सेयोगी अमित हमारे साथ फुन लाइन के जरी है अमित दो मामलों के सुनवाई आज हुई और दोनों ही अपीलों को खारिश कर दिया एक क्यूरिटी पिटिशन पवन की और इसके बाद डेथ वारेंट पर रोक लगाने की अर्जी अब आगई की तस्विर क्या है तो आज ही दयायायाच का सम्मेट होगी जिसका एक option होगा कि अभी दयायायाच का पेंडिंग है जिस वज़े से फासी नहीं हो सकती क्योंकि ये भी एक प्रारूप है फासी रोकने का और जो हाई कोड ने डिसीजन दिया था कि किसी भी केस के अगर चार आरूपी है तो चारों को एक साथ सजा होगी तो इस बात को लेके सुप्रीम कोड में दिल्ली पुलिस दौरा चुनोती दी गई थी वो भी आच का पेंडिंग है क्या वाना जाए कि कम से कम अभी 14 दिनों तक फासी होना मुश्किल है क्योंकि दयायायच का खारिज होने के बाद भी 14 दिनों का वक्त मिलता है जी बिल्कुल देखिए अब यहीं बड़ी बात है कि कल भी जो तीसरा तीसरी बार डेस वारंट पटेयाला आउस कोड ने जारी किया था वो उस समय भी फासी होनी मुश्किल है और फिर से पटेयाला आउस कोड को हो सकता है कि नया डेस वारंट जारी करना पड़े लेकिन इस पी जो परवन पास आप्शन है अगर उस आप्शन का आज ही प्रियोग हो जाता है तो उस पे भी बहुत जल्द जल्द डिसीजन आ जाएगा अगर वो अगर बैयायाच का प रसल उस याचिका को खारिच कर दिया जिसमें डेथ वारंट को लेकर के उस पर स्टेर करने के लिए रोक लगाने के लिए दोश्यों के तरफ से लगाई गए थी और दूसरी एक याचिका जो की आज सुप्रिम कोट ने खारिच की है पवन का पवन की क्यूरिटी पेटिश थी उस क्यूरिटी पेटिशन को खारिच कर दिया हलाकि क्यूरिटी पेटिशन खारिच होने के बाद में अभी भी मर्शी पेटिशन उसके पास में बच रहा है और मर्शी पेटिशन खारिच होने के बाद में किसी भी दोशी को फौसी के सजा पाए शखस को 14 दिनों की महल मिलती है हमारे साथ अश्वनी दूबे सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता फॉलाइन के जरे जोड़ें अधिवक्ता फॉलाइन के जरे जारी हुआ पंदरा इनके पास टाइम था लेकिन अलग अलग जुक्ता बैठे रहे एक दिन पहले वो भी जिसका डाला था उसको नहीं डाले इन्होंने पूरा समय खराब किया है कोर्ट को गुमराह किया है और आज इनकी अपील खारीज हो गई है और कल उनको फासे लाइब आज अपील खारीज हो गई है कल मुजिर्मों को फासी नहीं है अच्छिए अपने नयाई बेवस्ता फस्टुरू से भी भरोसा था आज भी है हम बीच में कई ऐसे सीचिवेसन आए हम परिसान हो गए डगमगाए लेकिन हमारी विश्वास तब खतम थी नयाज खतम है और फाइनली कलून को फांसी हो आज मैं बहुत खुश हूँ इसलिए कि जिस तरीके से एपी सिंग लोका मजाग बना रहे थे लोको मैनूपलेट कर रहे थे उस पर आज बेन लगा है और कल वो डेट है जिसमें हैं किया जाएगा देखिए सर समझना ये पड़ेगा कि जो हमारा आर्टिकल 21 है या जो कानून है उसका इंटेंशन ये है कि कोई भी अगर अच्छे आशाय से कानून में जाता है नयाय मांगने के लिए या अपने बचाओ करने के लिए तो निश्री रूप को उसको दिया जाएगा लेकिन आप देखेंगे कि जब हमने ये पीटिशन पट्याला हाॉस कोट में 18 में मूब की थी दिसम्बर में कोट इनको बराबर एक साल तक कूछता रहा क्या कोई पिटीशन पेंडिंग है लेकिन एपी सिंग कोट को गुमरा करते रहे इस पटेला हाउस कोड ने दो बार पोस्पोन कर दिया अपना ही ओडर इसलिए कि उनके पास अगर रेमिडी है वो अवेल कर ले लेकिन जब ये ओडर 17 फरबरी को मानिये पटेला हाउस कोड ने किया उसमें उन्होंने एक बात को क्लियर मेंसन कर दिया था कि अब अगर ये कि इसी भी रेमिडी का क्लेम करते हैं तो ये समझा जाएगा कि ये डिलेट एक्ट की उच्च कर रहे हैं क्योंकि जो डहली हाई कोड ने ओडर किया था जिसमें इनको साथ दिन का समय दिया गया था वो टाइम लैप्स कर चुका था इसलिए इस कोड में आज जो ऑडर किया व पेटिशन इनकी मेंटनेबल भी नहीं थी लेकिन वोड ने उसको भी सुना इनका धाई साल बाद रिब्यू पेटिशन का टाइम 30 डेज होता है फाइल करने का लेकिन अच्छा कुमार जो है वो करीब धाई साल बाद रिब्यू लेकर के जाता है ओपन कोड में जैज उसको भ लेकिन आज इस कोड के ओडर का मैं स्वागत करती हूं कि लोग के मैनुपलेशन को रोका गया और जो इन्होंने एक पेटिशन मूब की थी कि क्यों ना डैस सेंटेंस को पोस्पॉन किया जाए वो एपी सिंग की पेटिशन को अगेन डिसमिस किया गया सर एक और ची आज को में ये बहस हुई है कि जो अक्षा है कुमार की इन्होंने पेटिशन मर्ची पेटिशन फाइल की थी वो इन्होंने बोल लें कि वो हमारी कंप्लीट मर्ची नहीं थी जबकि तिहार जेल प्रशासन ने सारे डोकुमेंट प्रेशिडेंट ओप इंडिया को भेजे थे और व हाउस कोड सुनवाई करने जा रहा है देखे अगर इन्होंने पबन की जो दयायाज का फाइल की है वो एक दो इनको जब पट्याला हाउस कोड ने सुबह सुनवाई की तब तक इनकी कोई पेटिशन कहीं पेंडिंग नहीं थी और अगर ये एपी सिंग ने ये क्लेम कर रह किया वो फोर्ज बकालत नामा था पहले बाला जबकि फ्रेस बकालत नामा चाहिए था तो इस हिसाब मुझे लग रहा कि जैसे लोगा मैनूपलेशन कर रहे थे मैं अब तो इन पे आप इनको पनिस भी करना चाहिए कि कि अगर इस तरीके से आप डिलेट अक्टिक यूज क करेंगे और फिर डोकुमेंट प्रोबाइड करवाएंगे कोट को तो यह तो पनिशेबल ओफेंस है तो निशे लूप से मैं उम्मीद करती हूं कि अगर दो बजे भी कोट सुनेगा तो कोई इनको रिलीव नहीं मिलेगा